दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे aay jati niwas प्रमाण पत्र जो बनाने की प्रक्रिया थी उसमें जो चेंजेस हुए हैं, उसमें क्या चेंजेस हुए हैं, क्या चीज़ नया आया है, उसके बारे में बात करेंगे। क्योंकि देखिए, इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाई है कि कैसे आप अपने घर बैठे मात्र पंद्रह रुपये में ही अपना aay jati niwas प्रमाण पत्र बना सकते हैं। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि अभी वो साइड में कुछ चेंजेस हुए हैं, वो चाहे सिटीजन लॉगिन वाले पोर्टल में हो या तो Edistrict वाले वेबसाइट पे हो। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। तो देखिए, सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जैसे आप इस वेबसाइट पर आएंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे आएंगे तो देखिए यहाँ पे ये यूज़र नेम और पासवर्ड और ये कैप्चा कोड डाल के आपको लॉगिन करने के लिए यहाँ पे देखने को मिलेगा। मगर कुछ लोग ये सोचेंगे कि सर यूज़र नेम और पासवर्ड कहाँ से हमें मिलेगा। तो दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में बताया है कि कैसे आप इस पर रजिस्ट्रेशन करेंगे और कैसे आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड खुद से क्रिएट करेंगे। क्योंकि देखिए, ये सिटीजन लॉगिन पोर्टल है, कोई भी व्यक्ति घर बैठे अपना aay jati niwas प्रमाण पत्र बना सकता है, वो भी मात्र पंद्रह रुपये में। तो दोस्तों, आप इस पर रजिस्ट्रेशन जरूर कर लीजिएगा। मैं डेमो के तौर पे आपको दिखा भी देता हूँ, अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिस पे मैंने पहले से ही बता रखा है। तो अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो आप अपना रजिस्ट्रेशन पहले करेंगे। उसके लिए आप यहाँ देखेंगे कि लिखा है ऊपर नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण, हम इसी वाले पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए, आपको एक लॉगिन आईडी क्रिएट करनी है और यहाँ देखिए कोष्टक में लिखा है छः से आठ कैरेक्टर की ही मान्य है, मतलब छः से आठ तक के कैरेक्टर की आप एक आईडी अपनी बना लेंगे। आप अपने अनुसार कोई भी कैरेक्टर यहाँ पे अपना चूज़ कर सकते हैं। मैं जैसे डेमो के तौर पर आपको बता दूं कि अगर आपका कुछ नाम है, जैसे मान लीजिए आपका नाम सूरज है, तो सूरज का एस कैपिटल आप यहाँ डाल देंगे। देन उसके बाद अपना वन टू थ्री जो होगा, तो एक दो अंक यहाँ मिला के उसको आप बना लेंगे और यहाँ उपलब्धता की जाँच करें, इस पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आप लॉगिन आईडी क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ पर डालता हूँ। अब देखिए, जैसे हमने ये लॉगिन आईडी यहाँ पे डाली है, अब इसको यहाँ पे उपलब्धता की जांच करे वाले पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आ गया है पॉपअप कि यह लॉगिन आईडी प्रयोग के लिए उपलब्ध है, ऐसे आपका आ जाएगा अगर आप डालेंगे। फिर यहाँ पे हम ओके वाले पे क्लिक करेंगे। तो चलिए क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए, आप अपना आवेदक का नाम, मतलब कि जिसके नाम से आप कर रहे हैं तो उसका एक नाम यहाँ पे डालेंगे, उसकी जन्म तिथि डालेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, जो भी मेल फीमेल जो भी हो आप जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पर अपना पूरा आवासीय पता डालेंगे, देन यहाँ पिन कोड डाल देंगे, अपना ज़िला सेलेक्ट करेंगे, आपकी कौन सा ज़िला है यहाँ पे। देन आपको एक मोबाइल नंबर यहाँ पे अपना डालना है और एक ईमेल आईडी आपको यहाँ पे डाल देनी है। उसके बाद ये कैप्चा कोड डाल के आप सुरक्षित पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। देन उसके बाद आप अपना आगे का प्रोसेस कर लेंगे। तो चलिए, मेरे पास पहले से हमने रजिस्ट्रेशन कर रखा है, आईडी पासवर्ड है, तो हम वही डाल के आपको दिखाते हैं। तो चलिए हम बैक आ जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, हम फिर से अपने लॉगिन पेज पे आ गए हैं। अब यहाँ पे हम अपना यूज़र नेम जो पहले से बनाए हैं और पासवर्ड उसको डालेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल दिया है और ये कैप्चा कोड भी डाल दिया है। अब हम सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम सबमिट कर देते हैं। ये देखिए, हमने जैसे ही लॉगिन किया हमारे सामने ये पेज खुल के आया है। इस पोर्टल के माध्यम से आप ये सारे प्रमाण पत्र बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए, जाति प्रमाण पत्र हिंदी में, जाति प्रमाण पत्र अंग्रेजी मतलब जाति प्रमाण पत्र जो सेंट्रल का बनता है वो भी आप इससे बना सकते हैं। और आय प्रमाण पत्र अपना बना सकते हैं, निवास प्रमाण पत्र बना सकते हैं, दिव्यांग प्रमाण पत्र बना सकते हैं, हैसियत प्रमाण पत्र, ये सारी चीज़ें आप इस पोर्टल के माध्यम से कर सकते हैं, वो भी घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही। क्योंकि देखिए मैं भी आपको मोबाइल फ़ोन से ही करके दिखा रहा हूँ, आपके पास चाहे लैपटॉप हो ना हो, आप मोबाइल फ़ोन से ही ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। दोस्तों मैं चेंजेस के बारे में जो बात कर रहा था कि इस वेबसाइट पे क्या चेंज हुआ है, यहाँ पे देखिए नीचे लिखा हुआ है जाति आय एवं निवास प्रमाण पत्र की सेवाएं आधार ekyc सत्यापित होने के बाद ही उपलब्ध होंगी, अतः आवेदक का आधार नंबर अनिवार्य है। आवेदक के पहचान पत्र की जानकारी केवल प्रमाण पत्र प्राप्तकर्ता के लिए उपयोग की जाएगी तथा आवेदक का बायोमेट्रिक संग्रहित साझा नहीं किया जाएगा। और इसका मतलब ये है कि अब आपको आधार वेरीफाई अपना करना पड़ेगा, जो कि होगा ओटीपी के माध्यम से। अगर आपके आधार से मोबाइल नंबर नहीं जुड़ा है तो आपका यहाँ पे देखिए आय जाति प्रमाण पत्र नहीं बन पाएगा। अगर आपका अभी तक मोबाइल नंबर नहीं जुड़ा है आधार से तो आप जुड़वा लीजिएगा, क्योंकि देखिए चाहे आप जाति बनवाएं, चाहे आय बनवाएं, चाहे निवास बनाइए, कोई सा भी आप प्रमाण पत्र बनवाएंगे तो आपको ओटीपी देनी पड़ेगी, तभी जाके होगा। ये सारे कदम यहाँ पे देखिए जो फ्रॉड के चलते उठाए जा रहे हैं कि ताकि किसी भी प्रकार की कोई धांधली फ्रॉड ना हो। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में मैं निवास प्रमाण पत्र बना के आपको दिखाता हूँ, स्टेप बाय स्टेप मैं पूरे प्रोसेस के साथ आपको दिखाऊंगा। आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, नहीं तो बाद में आप लोग कहेंगे कि सर हमारा नहीं हो पा रहा है, आप कुछ मदद करिए। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए आपकी एक सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन मिलता है आगे की ऐसे ही जानकारी भरी वीडियो आप सबके लिए लाते रहने की। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मैं निवास प्रमाण पत्र बनाऊंगा, तो निवास प्रमाण पत्र पर क्लिक करता हूं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जाति प्रमाण पत्र आय प्रमाण पत्र सेम प्रकार से ही बनता है, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। तो आप अगर ये सोच रहे होंगे कि सर मेरा तो जाति बनना है या तो आय बनना है तो मैं कैसे बनाऊंगा, तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, पूरा प्रोसेस सेम है। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो इस पर मैंने पहले भी वीडियो बनाई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आगे ये आधार जो प्रोसेस होना है इसको छोड़ के बाकी सब सेम ही है, तो आप वहाँ से देख के आप कर सकते हैं। ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसीलिए मैं पूरा तीनों प्रमाण पत्र आपको बना के नहीं दिखा सकता, एक एक बना के दिखाऊंगा। अगर आप कहेंगे तो आगे की वीडियो में जाति प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र भी बना के आपको दिखा दूंगा। तो चलिए मैं निवास वाले पे क्लिक करता हूँ, मैंने इस पर क्लिक किया। ये देखिए दोस्तों जैसे इस पे क्लिक किया, अब देखिए यही नया यहाँ पे जुड़ा है। अभी तक जब हम क्लिक करते थे तो सीधा हमारे सामने हमारा फॉर्म खुल के आ जाता था, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, जो भी जिस प्रमाण पत्र को आप बना रहे हैं उसका फॉर्म खुल के आ जाता था और आपको अपनी सारी डिटेल भरनी होती थी बस, और ज़्यादा कुछ नहीं करना रहता था। मगर अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है निवास प्रमाण पत्र सेवा हेतु आधार ekyc सत्यापन। अब यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है और ये कैप्चा कोड डाल के ये चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे, देन आपको एक ओटीपी प्राप्त होगी। तो चलिए मैं करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर अपना आधार नंबर डाल दिया है, देन यहाँ पे कैप्चा भी डाल दिया हूँ और उसके बाद अब यहाँ पे चेक बॉक्स पे हम क्लिक करेंगे, देन यहाँ सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इस पे क्लिक कर देते हैं।
ये देखिए दोस्तों, जैसे हमने सबमिट पे क्लिक किया, यहाँ पे ओटीपी डालने के लिए बोल रहा है। अब हमारे आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगी, वो ओटीपी को आपको यहाँ पे डालना है। तो चलिए हम यहाँ पे, ये देखिए आपके सामने ही ओटीपी आ चुकी है। अब ये ओटीपी को हम यहाँ पे दर्ज करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे डाल देते हैं। देखिए हमने यहाँ पे ओटीपी डाल दिया है। अब हम यहाँ सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारे सामने हमारा फॉर्म खुल के आ गया है। पहले होता क्या था, डायरेक्ट यहाँ पे ये फॉर्म खुल जाता था। अब हमको यहाँ पे आधार वेरीफाई करना होगा। और देखिए नया चीज़ यही हुआ है कि यहाँ पे देखिए आपका नाम यहाँ से पहले से ही ऐड रहेगा, हिंदी वाला भी और अंग्रेजी में भी। तो आपको यहाँ पे अपना नाम दर्ज करने की ज़रूरत नहीं है। ये आधार में जो आपका नाम है वही सेम टू सेम यहाँ पे कॉपी हो गया है। देन उसके बाद यहाँ पे देखिए आप अपने हस्बैंड या तो फादर का नाम डालेंगे या तो संरक्षक हो, तो जिसका भी आप डालना चाहें आप डालेंगे। तो हमारे केस में यहाँ पे महिला है तो इनके पति का नाम रहेगा, तो मैं पति पे सेलेक्ट करूँगा। देन यहाँ पे मैं पति का नाम डालूंगा। ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे इनके हस्बैंड का नाम डाल दिया है। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ, यहाँ आप हिंदी इंग्लिश चाहे जो आपको सूटेबल लगे उस पर आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। ज़्यादातर यहाँ पे देखिए हिंदी का यूज करें, क्योंकि देखिए ये जो भी डिटेल यहाँ पे पूछ रहा है वो हिंदी में ही लिखा है। क्योंकि देखिए जिसमें भी अंग्रेजी का अगर इनको चाहिए होता है तो यहाँ कोष्टक में लिखा है कि अंग्रेजी में वहाँ डालें। तो आप यहाँ पर अगर हो सके तो हिंदी में डालिएगा, अगर नहीं आप कर पा रहे हैं हिंदी में तो आप इंग्लिश में भी भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए मैं एक एक करके सारी डिटेल भर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे सारी डिटेल डाल दी है। अब आपको दिखा देता हूँ कि क्या-क्या कैसे डालना है। ये देखिए यहाँ पे मैंने यहाँ पे इनके हस्बैंड का नाम डाला है, देन यहाँ पे मदर का नाम रहेगा और ये डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक यहाँ फिल रहेगी आधार के माध्यम से। यहाँ पे आप अपना जन्म स्थान डालेंगे, देन यहाँ पे आप अपना मकान नंबर डालेंगे, अगर आपका मकान नंबर है डालेंगे, नहीं तो आप अपना यहाँ पे ग्राम ही डाल सकते हैं। देन आपको यहाँ मोहल्ला पोस्ट आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पर जनपद आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर अपनी तहसील आप सेलेक्ट करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर आपका थाना रहेगा, यहाँ पर अपना गांव आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके यहाँ गांव की लिस्ट आ जाएगी, तो आप उसमें से आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया अपने गांव को। देन यहाँ पे मोबाइल नंबर आप अपना डालेंगे और यहाँ पे देखिए पूछ रहा है निवास की अवधि, मतलब कब से आप यहाँ निवास कर रहे हैं। तो ये जन्म से हैं तो जन्म से डालेंगे, नहीं तो आप कुछ साल पहले आए हैं तो वर्ष भर से आप डालेंगे, उसकी डिटेल देंगे। तो हम जन्म से हैं तो जन्म से डालेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे देखिए पूछा है प्रमाण पत्र बनवाने की आवश्यकता। अब देखिए आवश्यकता में आप अपने अनुसार डालेंगे कि आप किस वजह से बनवा रहे हैं, शिक्षा के लिए बनवा रहे हैं, पेंशन के लिए बनवा रहे हैं कि किसी अन्य कारण के लिए बनवा रहे हैं, आधार में अपडेशन के लिए अगर बनवा रहे हैं तो आधार डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप अपने अनुसार बताएंगे कि ये किस कारण से आप इस प्रमाण पत्र को बना रहे हैं। तो हम यहाँ पे पेंशन के लिए बना रहे हैं तो पेंशन डाल दिए हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या इससे पूर्व निवास प्रमाण पत्र जारी हुआ है, तो अगर आप पहले से भी बनवाए हैं वो एक्सपायर हो चुका है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे पुराने वाले का अपना प्रमाण पत्र संख्या डालेंगे। तो मैं जिनका भर रहा हूँ इनका पहले से भी बना था, वो बहुत पुराना हो गया है, तो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया है और उसकी डिटेल यहाँ पे डाल दी है। अगर आप पहले से नहीं बनवाए हैं तो नहीं वाले पे यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। देखिए हाँ या नहीं, जो भी आप अगर नहीं बनवाए हैं तो नहीं पे सेलेक्ट करेंगे। तो हमने यहाँ पे बनवाया है तो यहाँ पे सेलेक्ट किया, उसका प्रमाण पत्र संख्या डाल दिया हूँ। उसके बाद नीचे यहाँ पे देखिए आवेदन शुल्क का भुगतान कर दिया, इस पर यहाँ पे रहने दीजिएगा। और यहाँ पे देखिए आपका राशन कार्ड नंबर ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल हो गया है। जो आपका राशन कार्ड नंबर रहेगा, अगर आपका राशन कार्ड बना है तो ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल हो जाएगा।
देन उसके बाद यहाँ पे अटैचमेंट फाइल आप चुनेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम फ़ोटो पहले सेलेक्ट करेंगे, तो फ़ोटो पे इस पर क्लिक किए। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ गया है आधार की फ़ोटो अपलोड करें, या तो आप यहाँ पे चूज़ फाइल पे क्लिक करके आप नया फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। तो देखिए ये ऑप्शन पहले नहीं था, अब जो साइट पे चेंजेस हुए हैं उसकी वजह से ये आ रहा है, नहीं तो आप पहले मैनुअली यहाँ पे भरते थे अपना जो भी रहता था। तो हम यहाँ पे चलिए जैसे आधार वाला ही करना चाह रहे हैं तो हम इसी पे टिक कर देंगे। अब देखिए ये आधार से ले लिया है, यहाँ पे देखिए फ़ोटो यहाँ पे ऐड हो चुकी है संलग्न सूची में नीचे आप देखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप फिर से इसी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्वप्रमाणित घोषणा पत्र वाले पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। तो हम इस पर क्लिक किए हैं और देखिए ये स्वप्रमाणित घोषणा पत्र आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डाउनलोड करके भर के इसको अपलोड कर सकते हैं। मगर देखिए यहाँ पे अगर आप आधार कार्ड भी इसके जगह पे अपलोड करेंगे तो उससे भी काम हो जाता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा यहाँ पे डालेंगे। तो अगर आप प्रमाण पत्र ही डालना चाह रहे हैं तो डाल दीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से भर के आप डाल दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे इनका आधार कार्ड ही अपलोड कर देता हूँ इसकी जगह पे। तो मैं यहाँ पे मैनुअली यहाँ पे भर देता हूँ, आधार कार्ड अपलोड कर देता हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे आधार सेलेक्ट कर लिया है। अब अपलोड वाले पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इस पे क्लिक कर देते हैं। देखिए यहाँ पे स्वप्रमाणित घोषणा पत्र भी अपलोड हो गया है। उसके बाद फिर से हम इसी संलग्न शीर्षक मतलब अटैचमेंट टाइटल पे इसी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अन्य वाले पे क्लिक करेंगे। दोस्तों अगर आप इसमें से और भी आपके पास जो डॉक्यूमेंट है आप अपलोड करना चाह रहे हैं तो कर सकते हैं, जैसे वोटर आईडी कार्ड, ये राशन कार्ड, बिजली का बिल वगैरह। मगर मैं यहाँ पे अन्य वाले पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे इन सब की जगह ये सब ना डाल के मैं यहाँ पे आधार कार्ड डालूंगा। तो यहाँ पे हम नीचे आधार लिख देते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे आधार कार्ड डाल दिया है। देन आपको यहाँ पे चूज़ फाइल पे क्लिक करना है, फिर से अपना आधार कार्ड अपलोड कर देना है। ये देखिए दोस्तों हम यहाँ पे आधार कार्ड भी अपलोड कर दिए हैं। अब आपको बिल्कुल भी कुछ नहीं करना है, आपको फिर से अपना यहाँ पे सारी डिटेल चेक कर लेना है कि सब कुछ सही है कि नहीं है। देखिए फिर से आप ऊपर आएंगे और सारा कुछ यहाँ पे मिला लेंगे, आपने जो डिटेल दी है वो सही है कि नहीं है। जब आप संतुष्ट हो जाएंगे कि आपका सब कुछ ठीक है तो आप यहाँ नीचे आएंगे और यहाँ दर्ज करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ दर्ज करे पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए दोस्तों जैसे हमने दर्ज करे पे क्लिक किया, हमारे सामने ये फॉर्म खुला है। यहाँ पे देखिए आपकी सारी डिटेल यहाँ पे फिलअप हो चुकी है और यहाँ पे देखिए आवेदन संख्या भी आपको मिल गया है ऊपर यहाँ पे, और डेट यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि किस डेट पे आपने यहाँ पे आवेदन किया है। और यहाँ पे देखिए प्रार्थी का नाम, उनके हस्बैंड का नाम, मदर का नाम, ये सारी डिटेल आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पे ये आधार से फोटो जो लिया था ऑटोमेटिक यहाँ पे देखिए आ गया है। यहाँ पे नीचे आप आएंगे तो ये सारी डिटेल देखने को मिलेगी जो आपने यहाँ पे अपलोड किया है। अब आपको इसको प्रिंट करके रख लेना है, नहीं तो आप मोबाइल से कर रहे हैं तो इसको स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो चलिए हम यहाँ पे इसको स्क्रीनशॉट ले लेते हैं और ये आवेदन संख्या हम यहाँ नोट करके रख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको इसकी पेमेंट करनी होगी। तो चलिए हम यहाँ पे देखिए लिखा है सेवा शुल्क भुगतान के लिए यहाँ क्लिक करें, हम इसी पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए आपका एप्लीकेशन नंबर ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल हो गया है। अब हम यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा है पंद्रह रुपये आपको पे करने हैं। और यहाँ पे देखिए एक नीचे यहाँ लाइन चल रही है, यहाँ लिखा है यदि सेवा शुल्क का भुगतान करने के उपरांत किसी भी कारण से आवेदन की पावती पत्र मतलब रसीद जो स्लिप होती है वो आपको नहीं आती है तो पुनः सेवा शुल्क भुगतान विकल्प में जाकर आवेदन को सुरक्षित करें। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हम यहाँ प्रोसीड पे क्लिक करेंगे पेमेंट को करने के लिए। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कि आप किसके थ्रू यहाँ पे पेमेंट करना चाहेंगे। देखिए आपको पंद्रह रुपये का मात्र पेमेंट करना है, यहाँ पे देखिए लिखा है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी दुकान शॉप से वगैरह सी एस सी जन सेवा केंद्र से करवाएंगे आपको इससे कई गुना ज़्यादा पैसा देना पड़ता है। मगर मैं जो बता रहा हूँ यहाँ पे देखिए आपको सिर्फ मात्र पंद्रह रुपये में ही आपका प्रमाण पत्र बन के आ जाएगा, वो भी आपके ही इसी पोर्टल पे आएगा और आप स्वयं से ही डाउनलोड भी कर सकते हैं। और आपको उसमें कोई भी साइन मोहर ये सब की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो डिजिटली सिग्नेचर रहता है, उसमें आपका वो हर जगह मान रहेगा, कहीं भी कोई दूसरा लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए मैं पेमेंट कर देता हूँ, मैं यूपीआई से पेमेंट करूँगा, आपके अनुसार जो आपको अच्छा लगे उससे करिएगा। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे अपना यूपीआई आईडी डाल लिया है। अब यहाँ पे हम मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे, तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। अब देखिए दोस्तों ये टाइमर चालू हो गया है, आप ये टाइम के अंदर ही अपना पेमेंट करिए। तो चलिए हम अपने यूपीआई पर जाते हैं और पेमेंट करके आपको दिखाते हैं। जैसे हमने मोबाइल से अपना पेमेंट किया, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। कभी-कभी यहाँ पे ये एरर देखने को मिलता है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपको क्लिक टू क्लोज विंडो पे इस पर क्लिक करना है या तो बैक आ जाना है, हम इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला था उसे आपको कॉपी कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे हम आवेदक सूची में जाएंगे, हमने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए देखने को मिल रहा है निवास प्रमाण पत्र। यहाँ पे हमने यही वाला एप्लीकेशन अभी आवेदन किया है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है करंट स्टेटस में applied but acknowledgement slip not generate, मतलब आपकी स्लिप यहाँ पे जनरेट नहीं हुई है। तो हम यहाँ पे ये अपना एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे कॉपी कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए पहले भी लिखा था कि अगर आपके यहाँ पे रसीद नहीं आती है तो आप फिर से यहाँ पे सेवा शुल्क भुगतान वाले पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इसी पे सेवा शुल्क भुगतान पे क्लिक करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे ये इस पे हम अपना पेस्ट कर देंगे अपना एप्लीकेशन नंबर। अब यहाँ पे हम सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों आपके सामने यहाँ पे ट्रांजेक्शन डिटेल आ गई है और यहाँ पे अब आपको करना क्या है, सुरक्षित करें, इसी पे क्लिक कर देना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं जब तक आप ये प्रोसेस नहीं करेंगे तब तक आपका ये एप्लीकेशन आगे नहीं बढ़ेगा, आपकी पेमेंट जो है वो वहाँ तक रिसीव नहीं होगी वेबसाइट पे। तो हम यहाँ सुरक्षित करें पे क्लिक कर देते हैं। तो हमने इस पर क्लिक किया, ये देखिए हमारे सामने यहाँ पे मैसेज भी आ गया है कि आपका यहाँ पे रिसीव हो गया है पंद्रह रुपये। और यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे रसीद भी आ गई है, यह सेवा शुल्क लिखा है और यहाँ पे ये रसीद है। तो दोस्तों ये देखिए हमने यहाँ पे इसको कर दिया है। अब हम यहाँ पे इसको प्रिंट कर लेंगे या तो स्क्रीनशॉट ले लेंगे। अब दोस्तों आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको थोड़ा सा वेट करना है और ये प्रमाण पत्र आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ते के अंदर ही आपको मिल जाएगा। अब जब ये आपका बन जाएगा तो आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए निस्तारित आवेदन, इसी पे हमको क्लिक करना है। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं, caste certificate, income certificate, domicile certificate या अदर का। तो जो भी प्रमाण पत्र आप बनाए होंगे उसी पे आप क्लिक करेंगे। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे अगर आपका बन गया होगा तो आपके सामने आ जाएगा। तो इससे पहले मैंने जैसे Income certificate बनाया था तो मैं वो दिखा देता हूँ कि कैसे आता है। तो चलिए हम इनकम वाले पे क्लिक करेंगे। हमने इस पर क्लिक किया, ये देखिए जैसे हमने इस पर क्लिक किया है, हमारे सामने ये पेज खुला है। अब देखिए यहाँ पे ये एप्लीकेशन नंबर आपको दिख रहा होगा और यहाँ पे देखिए आय प्रमाण पत्र हमने बनाया था इससे पहले, तो वो यहाँ पे दिख रहा है। और यहाँ पे कब आपको रिसीव हुआ है बन के, यहाँ पे देखिए 10 तारीख, इसी 10 फरवरी को बना है। यहाँ पे देखिए 10 फरवरी 2024। अब आपको यहाँ पे इसको डाउनलोड करने के लिए इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए जो एप्लीकेशन नंबर दिया है इसी पे हमको क्लिक करना है। ब्लू कलर का जो दिया गया हमने इस पर क्लिक किया। ये देखिए आपके सामने ये प्रमाण पत्र डाउनलोड होके आ चुका है। सेम इसी प्रकार का आपको जन सेवा केंद्र से भी मिलता है, आप स्वयं से भी बना सकते हैं। इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि आपका यहाँ पे कहीं पे भी मान्य नहीं होगा, हर जगह मान्य होगा, सेम वही है। यहाँ पे देखिए ये आपको देखने को मिल रहा है, आपका यहाँ पे इसी तरीके का बन के आता है। और यहाँ पे देखिए आपको कोई भी साइन या मोहर वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देखिए लिखा है नीचे, यह प्रमाण पत्र इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी सिस्टम द्वारा तैयार किया गया है तथा डिजिटल सिग्नेचर से हस्तांतरित है और आवेदक की स्वयं की लॉगिन आईडी के माध्यम से डाउनलोड किया गया है। तो दोस्तों आपने देख लिया कि किस तरीके से आप घर बैठे मात्र पंद्रह रुपये में अपना प्रमाण पत्र बनाएंगे, चाहे वो आय प्रमाण पत्र हो, चाहे निवास हो, चाहे जाति प्रमाण पत्र हो, कोई सा भी आप बना सकते हैं मात्र पंद्रह रुपये में। और आपको अभी भी कोई डाउट लग रहा है, कोई परेशानी आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपकी परेशानी को दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ-साथ अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा ताकि उन्हें भी इसके बारे में पता चल सके।